पहले विच्छन आश्कार, एंजिनिंग माथवाटिस के इस वीडियो में आपका स्वागत करता हूँ और हमने पिछले वीडियो में इस्टुन्स न्यूटन्स फर्वर्वर्डिफरेंस इंटरपोलिशन फर्मूलो की उपर बात करा था हमने फार्वर्डिफरेंस टेबल भी बनाना सीखा था स्टुन्स आज हम लोग न्यूटन्स बैक्वर्ड दिफरेंस इंटरपोलिशन फर्मूलो की उपर बात करेंगे बैक्वर्ड दिफरेंस टेबल बनाना सीखेंगे और कुछ नेमरिकल कुस्टन्स करेंगे जिसमें backward difference interpolation formula का use होगा बच्चो तो आईए ज़र हम लोग कुछ पहले इसके बाइर में समझते हैं जाले formula देखते हैं, backward difference table बनाना सीखते हैं और देखते हैं कि कैसे backward difference से table हम लोगों को backward difference interpolation formula में substitute करनी है और कैसे उसका use करना है तो यहाँ पर शुरुवात sprints बैसे ही होगी, जैसे कि forward difference में थी मान लिजे sprints हमारे पास में कुछ data points है x और y के लिए y is equals to fx मान लिजे हमारे पास x0 है, x1 है, x2 है, x3 है, x4 है and so on ठीक है न, x5 तर मान लिजे और उसके corresponding y0 है, y1 है, y2 है, y3 है, y4 है and y5 ठीक, और हमें का गरना है instruments, हमें इनी x0 और x5 के बीच में किसी x value के लिए f y या fx की value find करनी है instruments, ठीक, तो उस value को find करने के लिए हम लोग क्या करेंगे कि backward difference interpolation formula का भी इस्तमाल कर सकते है, तो backward difference interpolation formula क्या होता है बच्छो, formula होता है, इसको पड़ा और आगे बढ़ा लेते हैं, suppose that this is xn and this is yn, और यह equal interval data है, तो तो newton's backward difference interpolation क्या होता है बच्छो, newton's backward enter, newton's backward interpolation formula, newton's backward interpolation formula क्या होता है, बच्छो, क्या होता है, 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 क्या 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 ह P plus 1, P plus 2 upon factorial 3, del cube yn plus P, P plus 1, P plus 2, P plus 3 upon factorial, not 3, it's a factorial 4, del 4 yn and plus so on. इसी तरह से आगे बढ़ते से बढ़ते से बढ़ जाएंगे, where, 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 where P is equals to X minus XN upon H, याने कि that is X is equals to XN plus P H, ठीक बच्चों, तो ये तो होड़ा बच्चों, P के लिए formula, ओके, और भ्यान दिजेगा, YN का मतलब है, जो ही, जो भी table में Y की last value होगी, वो, P, हम लोग इस formula से निकाल लेंगे, now ये del Y0, del square Y0, del cube Y, sorry, del YN, del square YN, del cube YN, del 4 YN, so on, ये निकालने के लिए बच्चों, हम लोगों को backward difference table बनानी होगी, और backward difference table कैसे बनाते हैं, उससे भी सीख लीजे instruments, ठीक है न, के backward difference बनती कैसे है, तो यहाँ पर students हम लोग देखेंगे, formation of backward difference, right, formation of backward difference, backward difference, backward difference, table, तो ध्यान दीजीएगा बच्चों, मान दीजीए हमारे पारस में X की और Y की कुछ values हैं, है न, हम छोटी से table से समझ जाएंगे, मान दीजीए हमारे पारस में X0 है, X1 है, X2 है, X3 है, और X4 है, और उनके corresponding Y0 है, Y1 है, Y2 है, Y3 है, and Y4 है, तो यह जो last की value है बच्चों, एक तरह से यह YN है हमारी last value, तो जब हम लोग backward difference table बनाना शुरू करते हैं, और first backward difference of Y निकालने हैं, तो शुबात होती है नीचे से, कुछ इस तरह से, it's a del Y4, is equal to क्या आएगा बच्चों, it's a Y4 minus Y3, नीचे में से उपर वाला minus, फिर यहाँ पर निकालने हैं, लोग backward difference of Y3, तो यह आएगा बच्चों, Y3 minus Y2, फिर हम लोग निकालने backward difference of Y2, तो it's a Y2 minus Y1, और फिर backward difference निकालने बच्चों, Y1 is equals to Y1 minus Y0, फिर हम नेक्स, it's a del square Y, तो यहाँ पर फिर वीचे से शुबात होगी बच्चों, यह आएगा, del square, del square Y4, तो this is equals to this minus this, फिर निकालने बच्चों, हम लोग del 2, del 2 Y3, तो यह क्या आएगा, this minus this, नीचे से उपर वाला minus, और फिर निकालने del square Y2, तो यह आएगा, del Y2 minus del Y1, तो यह भी निकलाया, फिर और आगे पढ़ेंगे बच्चों, और del 3 Y निकालेंगे, तो फिर नीचे से शुबात होगी, तो it's a del cube Y4, और फिर del cube Y3, this minus this, तो यह आजाएगा, and this minus this, तो यह आजाएगा बच्चों, और फिर square, finally, del 4 Y, तो it's a del 4 Y4, यानि की, this minus this is strength, तो इस तरह से strength, हम लोग backward difference table बनाते हैं, जब forward difference table बना रहे थे, तो Y0, ऊपर हमें मिलता जाता था, और finally हमें last में, del N Y0 मिलता था, backward difference में हमें नीचे से values मिलेगी, forward में नीचे से values कम होना शुरू होती थी, और finally Y0 बसता था, और backward difference में उपर से value कम होना शुरू हो जाती है, और finally YN बच जाता है, और ग्यान दीजेगा कि जो formula है, उस formula हमें इन ही values की जरूद पढ़ेगी, YN, first backward difference of YN, second difference of YN, third backward difference of YN, fourth backward difference of YN, यह देखिए instruments, ठीक, तो यह रहा बच्चो, backward difference table बनाना, and this is the backward difference interpolation formula, इन में जो जो चीचे और जो जो terms students use होनी थी, वो मैंने आपको बता रहा है, यहाँ पर, P निकाल नहीं कि नहीं, यह formula आपके सामने रखा हुआ है, X-XN, be careful, XN, याने कि यह last value of X, X0 नहीं है, forward में X0 होता था, ठीक, and P के लिए यह formula, backward difference की मतद से हम यह सारी values निकालेंगे, जो कि यहाँ पर जबद पढ़ेंगे, अब आईए जड़ा हम लोग कुछ questions लेते हैं, backward difference के लिए, अच्छा एक चीज़ और, आप लोग को एक दिमार बे question आ रहा होगा बच्चों, कि जब हम एक ही काम कर रहे हैं, interpolation का, तो हम अलग-अलग formula के लिए उस कर रहे हैं, तो यह बात तो सही है, कि आप किसी question को जो forward difference से हो रहा है, उसे backward से भी कर सकते हैं, क्योंकि दोनोग interpolation formula है, लेकिन backward difference में अक्सर हम लोग उन questions को करना, मतलब backward difference से उन questions को करना ज़्यादा prefer करते हैं, जो questions में x की value, जिसके corresponding हमें y निकालना है, वो x की value इस x हैं, याने last value के नजदीक होती है, forward difference में हम, forward difference हम उन questions के लिए use करते हैं, जिसमें x की value, जिसके corresponding हमें y निकालना है, वो x 0 के नजदीक होती है, और जो value, बीच की किसी value के नजदीक होती है, x की, value अगर बीच की x value के नजदीक हो, तो वहां central difference use करते हैं, आला कि ऐसी कोई बंदिश नहीं है, ऐसी कोई बंदिश नहीं है, लेकिन फिर भी ऐसा conceptually कहा जाता है, या कुछ books में मिलता है, लेकिन आप interpolation में किसी भी formula का use कर सकते हैं, अगर by name नहीं दिया है, और अगर by name दिया है, तो no doubt आपको वही करना पड़ेगा, अब आई जदा कुछ American question हो जाएं, backward difference interpolation पर, जैसे की question है, बच्छो, question है, using newton's backward interpolation formula, using newton's backward interpolation formula, find F42, F42 for following data, अगर हमें दिया हुए बच्छो, X, Fx, के दिया हुए है, 20, 25, 30, 35, 40, 45, right, 354, 332, 291, 260, 231, 204, right, सबसे पहले हैं, इस question को करते हैं, बच्छो, so newton's backward difference interpolation से करना है, x is equal to 45, given है, सबसे पहले हम लोग backward difference table बनाएंगे, solution, the backward difference table, बच्छो, X, बच्छो, X, बच्छो, Fx, this one, this one, 20, 25, 30, 35, 40, 45, right, बच्छो, यह है हमारा क्या, this is our XN, यह हमारा XN, and 354, 332, 291, 260, 230, 1 and 204, यह जो 204 है बच्छो, it's our YN, 204, अब निकालिये बच्छो, first forward difference, ठीक, this is our Y, तो यह first backward difference, backward difference निकालना है, first backward difference of Y, तो यहां पर निकलेगा बच्छो, del YN, तो this del YN is equals to 204 minus 231, तो it become minus 27 instruments, ठीक, then इसके बाद में 231 minus 260, तो it become minus 29, right, 260 minus 291 instruments, तो it become minus, 260 minus 291, तो it become minus 31, 291 minus 2, sorry, 291 minus 332, तो it become minus 41, and 332 minus 354, तो it become minus 22, right, यह वा, नो second forward backward difference of Y, तो यहां पर हो जाएगा, del square YN, and this is equals to minus 27, plus 29, क्योंकि plus हो जाएगा, so it become plus 2 now next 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 value 29 plus 31 so again it is a plus 2 31 minus 41 plus 41 so it become plus 10 and 41 minus plus 22 so it become minus 19 now next del sorry del square it's a del cube y so it become 2 minus 2 del 3 yn is equals to 0 here it will come it's a 2 minus 10 10 minus 19 10 plus 19 it become 29 right now next del 4 y yane ki del 4 y n is equals to 0 plus 8 8 minus 8 minus 29 to it's minus 37 and finally del 5 y and it's accurate difference of y fifth order so del y n is equals to plus 37 so it's plus 45 8 plus 37 it become 45 okay now those things we have to give them here we will give them what let x is equals to x is equals to 42 not 45 it's a 42 h is equals to 5 x n ki jo value hai woh hai 45 this implies that p is equals to x minus x n upon h yane ki x ki value hai 42 minus x n ki value hai 45 upon 5 it become minus 3 upon 5 minus 3 upon 5 minus minus 0.6 to yeh aaghi bachcho p ki value it's a minus 0.6 now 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 look backward difference interpolation formula ka use karengi ekle uske liye hume oopar mithana paadega table aapko clear le aur jho jho hume nye yeh nikala yeh clear hoonna chahiye x 42 iske corresponding hume y find karna h 5 common difference xn last value of x p x minus xn upon h by newtons backward difference interpolation minus backward interpolation formula kya hooga bachcho fx x x is equal to y n plus p del y n plus p p plus 1 upon factorial 2 del square y n plus p p plus 1 p plus 2 upon factorial 3 del cube y n plus p p p plus 1 p plus 2 p plus 3 upon factorial 4 del 4 y n and plus p p plus 1 p plus 2 p plus 3 p plus 4 upon factorial 5 del 5 y n right del 5 y n to ki have table values are to this we have formula to that we have substitute all the values substitute to you will get f f 42 is equal to y n y n last value of y is a 204 plus p value is minus 0.6 minus 0.6 into del y n del y minus 27 plus p p plus 1 yaini ki minus 0.6 or plus 1 it's plus 0.4 divide by factorial 2 yaini ki 2 or del square y n ki value 2 plus del cube y n ki value 0 y y y y y y completely 0 ho jayega to us 0 k d and next a e g del 4 y n ke l minus 0.6 0.4 1.4 and 2.4 divide by factorial 4 yaini ki 24 del 4 y n ki value 8 to y 8 plus plus minus 0.6 minus 0.6 0.4 1.4 2.4 3.4 and divide me factorial 5 mt ki 120 into me del y and del 5 y n ki value a 45 45 तो ये सारी values बच्चो हम लोगो ने यापर substitute करी जो हमे given थी जो हम लोगो ने table की मदस से निकाला और जब आप इस पूरे की पूरे expression को calculate कर लेंगे बच्चो ठीक तो आप लोगो finally जो answer मिलने माला है वो answer होगा 2 1 9 बच्चो इस बिकाउं 2 1 9 यानि की F 42 is equal to 2 1 9 तो I hope students आप लोगो backward difference interpolation स्वाजमले की मदस से किसी question को कैसे solve किया कि मदस से question है from the following table following table find F 7.5 और X दिया हो है बच्चो X है और Y is equal to F X है X है बच्चो 1 2 3 4 5 7 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 रच्चो रच्चो की corresponding value 1 8 27 64 125 125 216 3 4 3 5 5 12 5 5 5 5 5 5 5 5 5 इसमें आपको XN is equals to 8 दिया है, YN is equals to 512 दिया हुआ है, H is equals to 1 common difference, 1 दिया हुआ है, X is equals to 7.5 की corresponding आपको Fx fine करना है या Y fine करना है, ठीक है ना, आप सबसे पहले P बना लेंगे, ओकी, और इसके बाद मैं backward difference table बनाएंगे, backward difference table की मदद से आपको वो सारी चीज़े मिल जाएंगे, जो आपको Newton's backward difference interpolation formula में जरुवत पढ़ेंगी, ठीक है, P और table की मदद से formula में सारी value substitute करिएगा और finally जब आप देखेंगे, तो आपको answer मिलेगा 421.875 students, ठीक, तो आप इस question को इस तरह से कर लेंगे, ध्यान दीज़ेगा students के जो questions backward difference interpolation से आप कर रहे हैं, वो questions forward से भी हो सकत हैं और जो questions आपने forward difference interpolation formula से किये हैं, वो backward difference interpolation formula की मदद से भी किये जा सकते हैं, ठीक है न, याने कि interpolation के लिए दो formula आपके पास अब हो गये हैं, जिनका use करके आप ज़्यादा से ज़्यादा question जो आपकी बुक में दिये हैं, वोने कर सकते हैं, ठीक, फिर भी अगर आपको कोई doubt या query आती है, तो आप हमसे पूछ सकने है students by high, by mail या by whatsapp students, हम जल से जल आपकी queries को solve करने की कोशिश करेंगे students, और जल आपको जबाब देंगे, हम next video में students जल दी आपके सामने होंगे, thank you very much for watching these videos. झाल